प्री लोक्डाउन इबांग पोस्ट लोक्डाउन पुरिस्थितिते बिमान पुरिशिबा जन्रों जातरी देर खित्रेक इछुं नोटून निर्देश्वेका जारी कड़ा हुँछै। भारुत शुरकारे निर्देश मोता बैक्ता कड़ा हुएछै। शोक्रबार पुरिशेबा सभवीक करार आगि जात्री देर चोर्नी एक्टी ड्यमो करा हाए MBB विमान बंदरे जाते करे लोकडाउने यर परवुर्ती पुरिस्थितीते जात्रीरा एकहने आश्पे वग बिमाने जात्रा करवे तकहुन जानों पुरिबोर्ते तो निर्देर शम्पर के तार अबगत धाके ए नोतुन निर्दिशिका उनुझ जाई बिमान बंदरे आशा जात्री देर एक्टी निर्दिष्ठु स्थाने तादेर माल पत्रो रागते हबे शी माल पत्रो सेनिटाइज कोरबे बिमान बंदरेर कोर्मीरा एर पर शास्थो कोर्मी देर दल आदेर बर्डी टेंपरिचर पुरिखा कोरबे एई प्रोक्रिया शेशे जात्री देर CISF कोर्मी देर टिकेट ओ आईडी प्रूफ दाखाते हबे किन्तो एर मुद्धे पुरिबर्त न आना हुए छे एक्टी जायके जात्री रा तादेर आईडी कर्ड ओ टिकेट बैगेज चिन्हीतो करे त्याग लागी ए रेखे देया हबे शेई शंगे समाजीक दुरत बजाय राखते बिफिन्नो स्थाने मार्कें करे देया हुए छे बशार खेत्रो एई निर्देशिका थागबे ओतिरेक्तो कोर्मी एकाजे नियोजीतो करा हो छे सेल्फ काउंटर पाशाबाशी ससनीटाइजरेड ब्यावुस्था करा हुए छे, कोर्मी देर पी-पी ए स्वामुगरी दिया हो छे, निर्देशिका गुली प्रतिनियोथो देखान威 अध्جे शुमस्तो धरणेड ब्यावुस्था गुर्वुन करा हुए छे बुले जानान बीमान बंदोर कोची पोखो देखे प्री लॉकडाउन और पोस लॉकडाउन सिचुएशन में जो हमारे एर पैसेंजर्स हैं उनके लिए कुछ चेंज़ किये गए हैं जो भारत सरकार के देमक अंसार हैं आज हमने यहाँ पर एक ड्राई रंग या पैसेंजर्स को एक वॉक्ट्रू के लिए एक डेमू किया था जिससे यह क्लियर मैसेज जा सके कि जब पैसेंजर्स लॉकडाउन सिचुएशन के बाद यहाँ पर आएंगे और एर्स ट्रेवल करेंगे तो उनको जो चेंज़ेज हैं उसके वो लोग फैमलराइज हो सके इसमें सबसे पहले आने के वक्त पर उनको एक जगह पर आइडेंटिफाइड जगह पर अपना बैगेज रखना होगा उस बैगेज को डिसिंफेक्टेंग किया जाएगा सेनिटाइज किया जाएगा वो हमारी एक टीम हाँ स्टाफ रहेगी उसके बाद उनको थर्मल स्क्रीनिंग के थूरू अपने टेम्रेचर बोडी कि एसेफ के लोग रहते हैं उसको अपना टिकेट और आइडी प्रूफ दिखाना होगा जो कि पुराना नियम सा लेकिन चेंगेज उसमें यह है कि अभी वो किसी को फिजिकल कांटक्ट नहीं करना होगा बिना किसी कांटक्लेस प्रसिंजर फ्लो बनाने की कोशिश की गई ह और उसमें एक बीच में दोनों लोगों की बीच में एक एक्रिलिक का इंक्लोजर से एक शीट लगाया गया है पैसिंजर अपना आइडी प्लूफ और टिकेट वहाँ दिखाएगा इसको सैटिसफाइड होने के बास यह उसको एलाउ करेंगे अंदर आने के लिए जो पहले चेक-इन काउंटर दुआ करते थे बोर्डिंग कार्ट जहां मिलता था उसमें भी चेंज है एस पर न्यू गाइड लैंज अभी वेड चेक-इन करके ही आना होगा तो अपना जो बोर्डिंग कार्ट के साथ वहाँ पर दिखाने पर उनके बैगेज को आइडिटिफाई कर कि उसमें आइडिफिकेशन मार्क लगा के रख दिया जाएगा इसके साथ जो फिजिकल डिस्टेंसिंग है फिजिकल और सोशल डिस्टेंसिंग का जो नॉम्स हैं उसके लिए हर वो पॉइंट पर जहां पर कि ये एक्यू होने की संभावना होती है ग्राउंड पर फ्लोर पर मार्किंग कर दी गई है एडिशनल स्टाफ को लगाया जाएगा जो इन चीजों को बताएगा इस पर आप देसे इवन ये सेज्ट चेकिन काउंटर है यहां पर भी हमने स्टाइजर को रखा हुआ है इसमें डिस्पले किया हुआ है लोगों को एंक्रेज किया जाएगा हाइजन को मेंटेन करने के लिए सेनिटाइजर को यूज करने के लिए जितना भी स्टाफ है उन सब को उनकी पोस्टिंग की प्लेस के इसाबते पीपी एक्पिपमेंट दिये गए है वेरो रिपोर्ट 3.24-7